जय हिंद साथियों, स्वागत है MK sir inspiration के एक और बेहतर वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम पांच सबसे महत्वपूर्ण अभिक्रियाओं को देखने वाले हैं। हमने पांच सबसे महत्वपूर्ण क्यों कहा? क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से फिक्स होती हैं कि ये आना तय है। तो ये जो ऐसी अभिक्रियाएं हैं दोस्तों, आप किसी भी, किसी एक दो साल का नहीं, किसी भी साल का क्वेश्चन पेपर उठाइए और देखिए, वहां पर आपको ये अभिक्रियाएं जरूर दिखाई पड़ेंगी। ये मैं दावे के साथ कह रहा हूं। अब ये समझ सकते हैं कि इसके इंपॉर्टेंस बहुत ही ज़्यादा है। सांसों की ज़रूरत है जैसे ज़िंदगी के लिए, तो इन अभिक्रियाओं की ज़रूरत है वैसे पेपर के लिए। तो आज चलिए यहाँ से हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लेना, वो इसलिए क्योंकि कुछ अभिक्रियाएं इसमें ऐसी हैं जो संतुलित नहीं है, तो उनको संतुलित भी करना है। बाकी आपको हम स्क्रीनशॉट करने का भी टाइम देंगे, साइड में हट जाएंगे, आप स्क्रीनशॉट कर लेना, इसीलिए हमने लिखा है। लेकिन सबसे पहले इसको समझना ज़रूरी है, ठीक है ना, क्योंकि रट्टा मारने से काम कुछ होगा नहीं, समझना भी ज़रूरी है आपको याद करने के लिए। तो चलिए यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। पहला अगर बात करें smit abhikriya, वैसे सारी की सारी अभिक्रियाएँ काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। पहला है smit abhikriya. देखिए smit abhikriya क्या होता है कि जब एसिटिक अम्ल की अभिक्रिया हाइड्रोजोइक अम्ल से कराते हैं। देखिए ये क्या है, एसिटिक अम्ल, एसिटिक, ठीक है ना, क्या लिख रहे हैं, एसिटिक अम्ल की क्रिया कराएंगे किससे दोस्तों, हाइड्रोजोइक अम्ल, हाइड्रोजोइक अम्ल यानी N three H। Acetic अम्ल की क्रिया हाइड्रोजोइक अम्ल से कराते हैं तो मेथिल एमीन बनता है। देखिए सी एच थ्री यहाँ का उठाइए, सी एच थ्री और एन एच टू, देखिए यहाँ से क्या है N और एच टू, ये दोनों एच टू लगा दीजिए, एन एच टू हो गया, बचा क्या, एन टू बचा है, एन टू बाहर निकाल दीजिए और सी डबल ओ बचा है, सी ओ टू गैस निकल गया। तो जब क्या करते हैं, एसिटिक अम्ल की क्रिया हाइड्रोजोइक से कराते हैं यानी हाइड्रोजोइक अम्ल से कराते हैं तो मेथिल एमीन बनता है, ठीक है ना, मेथिल एमीन बनता है। इसी अभिक्रिया को smit abhikriya कहते हैं। दूसरी अभिक्रिया है friedel craft abhikriya. friedel craft abhikriya क्या है दोस्तों, जब निर्जल A L C L three, A L C L three की उपस्थिति में बेंजीन की अभिक्रिया मेथिल क्लोराइड से कराते हैं तो टालुइन बनता है और इस अभिक्रिया को ही friedel craft abhikriya कहते हैं। देखिए बेंजीन की संरचना, वैसे हमने यहाँ दर्शाने के लिए एच लिख दिया क्योंकि जितने कॉर्नर है, एक दो तीन चार पाँच छः कॉर्नर है, तो सभी कॉर्नर यानी कार्बन को काउंट करते हैं और सभी पे एक एक एच लगे होते हैं। तो यहाँ दर्शाने के लिए इसलिए सिंपल तरीके से लिख दिया है ताकि जो यहाँ का एच है दोस्तों, ये Cl के साथ अभिक्रिया कराकर HCl हम निकाल देंगे और उसके बाद यहाँ पे ये बेंजीन का जो वलय है इसमें S three add कर देंगे, ठीक। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा टालुइन, और यानी इसको हम C six H five C S three भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। बेंजीन का मतलब ये फार्मूला क्या है, सी सिक्स एच सिक्स, आप ऐसे भी लिख सकते थे, ठीक, लेकिन ये वाला वाला आपको ज़्यादा आसानी रहेगी याद करने में, ठीक। तो यहाँ से टैलुइन बनता है और हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनता है, और इसी अभिक्रिया को friedel craft abhikriya कहते हैं। नेक्स्ट है कैनिजारो अभिक्रिया, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कैनिजारो अभिक्रिया क्या है कि जब फॉर्मेल्डिहाइड की अभिक्रिया NaOH से, यानी क्या करते हैं, कास्टिक सोडा क्षार से कराते हैं तो मेथिल एल्कोहल और सोडियम फॉर्मेट बनता है। देखिए फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक, एच सी एच ओ, जहाँ पे सी एच ओ समूह जुड़ा होता है वो क्या होता है, उसे बोलते हैं एल्डिहाइड समूह। तो ये क्या है, फॉर्मेल्डिहाइड। बाकी इसका नाम हम इसको क्या मेथेनल भी कह सकते हैं। तो फॉर्मेल्डिहाइड की क्रिया आप बेस से यानी कास्टिक क्षार से या कास्टिक सोडा से कराते हैं तो क्या बनता है, methyl alcohol C H three O H, और उसके बाद यहाँ से सोडियम फॉर्मेट, ठीक, या एन क्या है सोडियम, और यहाँ पे एच सी डबल ओ को फॉर्मेट पढ़ा जाता है। अब देखिए दोस्तों, ये बैलेंस हमारे ख्याल से ये संतुलित नहीं है। आपको संतुलित कैसे करना है, पहले आप इधर देख लीजिए, कार्बन को काउंट कर लीजिए, कार्बन दो है, इधर एक है, इधर कार्बन दो है, इधर एक है, इसका मतलब यहाँ पे दो लगा दीजिए। अब ऑक्सीजन देखिए, दो दो एक तीन ऑक्सीजन, तो दो ऑक्सीजन ये हो गया, एक तीन ऑक्सीजन, नाइट्रोजन सॉरी सोडियम एक है, सोडियम एक है, और हाइड्रोजन कितना है, हाइड्रोजन अगर हम बात करें तो पांच हाइड्रोजन है, तो ये तो दो दूना चार हो गए और एक पाँच, बिल्कुल सही है। ये क्या है, संतुलित है। तो इस अभिक्रिया को क्या कहते हैं, कैनिजारो अभिक्रिया कहते हैं। अगला है वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया। वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया ये क्या होता है फ्रेंड्स कि जब एल, एल्किल हैलाइड, एल्किल का मतलब देखिए दोस्तों, एल्किल are समूह को एल्किल बोलते हैं, एक्स लगा दीजिए तो हैलाइड हो गया, एल्किल हैलाइड, ठीक है ना। इसको क्या आर को एल्किल बोलते हैं, ठीक। एल्किल का मतलब मेथिल, यहाँ से ethyl, methyl, propyl, butyl, pentyl, कुछ भी आप लगाइए। और एक्स क्या होता है, हैलाइड यानी हैलोजन तत्व, जो क्लोरीन परिवार के तत्व होते हैं, यानी आवर्त सारणी में वर्ग सत्रह के तत्व होते हैं, जैसे क्लोरीन और उसके बाद फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सभी हैलाइड में आते हैं। तो जब एल्किल हैलाइड की क्रिया एरिल हैलाइड, एरिल का मतलब वलय यानी बेंजिल जिसको बोलते हैं, ये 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 वलय इसे एरिल बोलते हैं और आर है एल्किल बोलते हैं, समझ जाइएगा। जो रिंग होता है इसे एरिल बोला जाता है और जो आर से दर्शाते हैं इसे एल्किल कहते हैं। एक्स क्या है, हैलाइड है। तो वही कह रहा है कि जब एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड की क्रिया एरिल हैलाइड यानी एरिल हैलाइड के दोनों के मिश्रण को सोडियम के साथ गर्म करते हैं और किसकी उपस्थिति में, यानी शुष्क ईथर में, ठीक, तो प्रवाहित करते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, एल्किल एरीन बनता है, ठीक है ना, समझ जाइएगा। ये नीचे जगह नहीं, ऊपर लिख देते हैं। ये है दोस्तों एरिल हैलाइड। हैलाइड क्यों है? क्योंकि ये संरचना एरिल है, एक्स लगा है, हैलाइड हो गया। ये क्या है? एल्किल, ठीक, आर को एल्किल पढ़ा जाता है, एक्स है यानी हैलाइड। एल्किल हैलाइड के साथ क्या करते हैं, इसको दोनों के मिश्रण को सोडियम के साथ ईथर पर प्रवाहित करते हैं तो ये बन जाता है, क्या बनता है? एल्किल एरिन। क्यों? क्योंकि आर को एल्किल बोलते हैं और ये पूरी की पूरी संरचना एरिन है, यानी एरिल संरचना है, तो एल्किल एरिन ये बन गया और साथ ही एन ए एक्स। यहाँ पे आप एग्जाम्पल के थ्रू रख के यहाँ पे सी एल भी रख सकते थे, ठीक, यहाँ पे सी एस थ्री रख सकते थे, यहाँ पे सी एस थ्री जोड़ सकते थे, ठीक है ना, उससे घबराना नहीं है। ये एक बेसिक सा फार्मूला है, यहाँ पर कोई भी apply C S three, C two H five कोई भी अप्लाई कर सकते थे, ठीक है ना। यहाँ पे एक्स के जगह सी एल बी आर, तो उसको लिखने से अच्छा है कि आप केवल इतना याद रखिए। नेक्स्ट है कि रीमर टीमन अभिक्रिया। रीमर टीमन अभिक्रिया या इसी को राइमर टीमन अभिक्रिया कह के आता है, यहाँ से कंफ्यूज नहीं होना है। इसमें क्या होता है कि जब फिनाल में क्लोरोफार्म मिला करके NaOH के साथ गर्म करते हैं तो क्या बनता है? सैलिसिल एल्डिहाइड बनता है। देखिए ये क्या है, तो ये फिनाल है, ये फिनाल है फ्रेंड्स, और ये क्या है? क्लोरोफार्म, C S C L three यानी क्लोरोफार्म है। जब क्लोरोफार्म के साथ मिला करके, मतलब इसे क्या करते हैं, इसे NaOH के साथ गर्म करते हैं, यानी कास्टिक सोडा के साथ गर्म करते हैं, ठीक, गर्म करते हैं तो ये बनता है आपका सैलिसिल क्लोर, इसे बोला जाता है ये, ये पूरा का पूरा सैलिसिल एल्डिहाइड है। एल्डिहाइड क्यों? क्योंकि सी एच ओ होता है और उसके बाद ओ एच है, तो इसीलिए सैलिसिल एल्डिहाइड कहते हैं। सैलिसिल एल्डिहाइड का फार्मूला इतना ध्यान देना कि जिसमें ओ एच समूह उपस्थित हो और सी एच ओ यानी अल्कोहलिक ग्रुप भी हो और एल्डिहाइड भी हो, तब होता है सैलिसिल एल्डिहाइड, वो ये बनता है। और साथ में एन ए सी एल और एच टू ओ। लेकिन दोस्तों ये देखने में संतुलित नहीं लग रहा है, संतुलित नहीं लग रहा है, तो इसमें करते क्या हैं, एक मिनट इसको हम देख लेते हैं कि पहले ओ को काउंट कर लेते हैं, ऑक्सीजन को, एक एक दो एक तीन है, तो भाई साहब तीन है, तो देखिए यहाँ पर हम एक मिनट, हाँ एक एक दो हो गया और दो एक तीन हो गया। इधर देखें तो अगर एक एक दो है तो दो लगाएंगे, दो एक तीन, हाँ देखिए दो एक तीन हो जाएगा, फिर वहाँ पर दो, तो ऐसा करिए दो से काम नहीं होगा, तीन लगाएंगे। देखिए तीन लगाएंगे तो तीन ऑक्सीजन और एक चार ऑक्सीजन। अब यहाँ पर ऐसा करिए दो लगा दीजिए, दो ऑक्सीजन ये हो गया और एक एक दो ऑक्सीजन ये, यानी चार ऑक्सीजन बराबर हो गए। लेकिन अब देखिए सोडियम जब तीन हो गया तो यहाँ से तीन लगा दीजिए। अब तीन एन ए यानी तीन सोडियम भी बराबर हो गया। अब सी एल क्लोरीन तीन हो गया तो क्लोरीन क्या है, तीन है, बात बराबर। तो ये क्या होता है, इस अभिक्रिया को कहते हैं रीमर टीमन अभिक्रिया। यानी जब क्या करते हैं, फिनाल की क्रिया क्लोरोफॉर्म के साथ NaOH की उपस्थिति में या फिनाल को क्लोरोफॉर्म में मिला करके NaOH के साथ गर्म करते हैं तब बनता है सेलिसिल एल्डिहाइड बनता है। और इस अभिक्रिया को कहते हैं दोस्तों, क्या कहते हैं इस अभिक्रिया को? रीमर टीमन अभिक्रिया या राइमर टीमन अभिक्रिया कहा जाता है। तो ये पांच ऐसी अभिक्रियाएं हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से यूं हम कह लें कि 100% इंपॉर्टेंट हैं। आप इसे बिल्कुल भी ऐसे हल्के में मत लीजिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। आप पिछले 2022 की बात करें दोस्तों, 2022 में ऐसा कोई सेट नहीं था जिसमें ये अभिक्रियाएं ना पूछी गई हों। पांच सेट बने थे, पांच के पांचों सेट में ये अभिक्रियाएं, किसी में एक, किसी में दो, किसी में तीन, ये अभिक्रियाएं पूछी गई थी। तो आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत ही हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आप लोग लाइक नहीं करते हैं तो इसलिए लाइक कर दीजिए, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं किसी और ऐसे मज़ेदार टॉपिक के साथ। Love you, bye bye, take care.